अचानक अयोध्या पहुंचा सैकड़ों गिद्धों का झुंड। अयोध्या पहुंचे जटायु राज के वंशज। जिला के मिल्कीपुर तहसील क्षेत्र अंतर्गत धरौली गांव पहुंचे विलुप्त प्रजाति के गिद्ध। ग्रामीणों के कौतूहल का बना विषय देखकर लोग हो गए हैरान। दोस्तों, धरती पर मानव जीवन और प्रकृति के चक्र का संचालन करने के लिए पशु पक्षी और जीव जंतु की सक्रिय भागीदारी रहती है। किसी भी पशु पक्षी और जीव जंतु के विलुप्त होने के कगार पर पहुंचने से प्राकृतिक संतुलन गड़बड़ा जाता है। गिद्धों की लगातार कम हो रही संख्या के चलते इन्हें लुप्त प्रजाति के पक्षियों में शामिल किया गया है। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि अचानक अयोध्या में सैकड़ों गिद्धों का झुंड पहुंच गया, जिसे देखकर पूरे अयोध्यावासी हैरान रह गए हैं। ऐसे में आज हम आपसे बात करने वाले हैं दो अहम खबरों की, और दोनों की दोनों जुड़ी हुई हैं भगवान श्री राम की जन्मभूमि से। पहली खबर है जहां पर भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर पहुंचे महात्मा जटायु, और वहीं दूसरी खबर जहां पर राम जन्मभूमि के बाद एक और आंदोलन की शुरुआत होने वाली है। आपने भी ये खबरें कहीं ना कहीं पर जरूर सुनी होंगी, लेकिन आपके मन में भी जिज्ञासा होगी कि क्या ये खबर सच है या फिर नहीं। आज हम इसकी विस्तृत जानकारी आपको देने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, पहली सबसे अद्भुत खबर आ रही है अयोध्या से कि पता लग रहा है कि अयोध्या में महात्मा जटायु पहुंच चुके हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि सन 2000 के बाद से कहीं भी गिद्ध दिखाई नहीं देते थे और अचानक 23 साल बाद अयोध्या नगरी में गिद्धों का झुंड पहुंच गया है। लोग कह रहे हैं कि ये साक्षात जटायु है जो भगवान श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए आए हैं। दोस्तों, अयोध्या से जटायु जी के प्रवेश की ये खबर जैसे ही लोगों को मिली, ये ट्विटर पर वायरल हो गई। बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज इसको लेकर ट्वीट करते हुए दिखे। इसके अलावा बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी इस पर वीडियो बना रहे हैं। मीडिया भी कवरेज करने के लिए अयोध्या पहुंच चुकी है, क्योंकि ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ी खबर है कि जटायु जी अयोध्या पहुंच चुके हैं। आप में से ज़्यादातर लोगों ने यहाँ देखा होगा कि पिछले कई दशकों से गिद्ध हमें भारत में देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन अचानक इनका पूरे भारत में और कहीं नहीं सिर्फ एक जगह पर दिखना ये किस और इशारा कर रहा है। आखिर क्यों ये गिद्धों के बड़े-बड़े समूह अयोध्या पहुंच रहे हैं। लोग ये कहने लगे थे कि अब गिद्ध केवल किताबों में ही देखने को मिलेंगे, ऐसे साक्षात देख पाना अपने आप में एक चमत्कार है, वो भी अयोध्या में जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। ये अपने आप में एक चमत्कार है। जहां तक जटायु का सवाल उठता है तो जटायु का रामायण में जिक्र मिलता है कि महाराज दशरथ के मित्र थे, देवासुर संग्राम में उन्होंने महाराज दशरथ का साथ दिया था और उसके बाद जब माता सीता का हरण हुआ तो उस समय जटायु ने जब देखा कि रावण माता सीता को लिए हुए आसमान में चला जा रहा है पुष्पक विमान पर, तो जटायु ने पूरी कोशिश की माता सीता को बचाने की। आसमान में जटायु उड़ते हुए पहुंचे और रावण से युद्ध हुआ। जटायु का अंत में रावण ने तलवार से एक पंख काट दिया, जिस कारण से जटायु नीचे पृथ्वी पर आ गिरे। बाद में जब भगवान राम उनके समीप पहुंचे तो उन्होंने कहराते हुए जटायु को देखा, तो उन्होंने हैतात कहकर संबोधन किया। जटायु जैसे कि पूरी कहानी है पहले की, वो सारी बता देते हैं कि रावण लेकर के गया है सीता जी को। भगवान राम ने ये भी कहा है कि हम आपको अमर कर देते हैं, लेकिन जटायु ने कहा कि नहीं, मुझे अमरता नहीं चाहिए, मुझे ऐसा समय दोबारा नहीं मिलेगा। अभी आप हमारे सामने हैं, मैं कितना भाग्यवान हूँ कि आपके हाथ में, आपके सामने हमारे प्राण निकल रहे हैं। अगर अमर हो गए तो दोबारा ऐसा समय नहीं आएगा। जब जटायु ने प्राण त्यागे, भगवान राम ने अपने पिताजी की तरह ही उनका अंतिम संस्कार किया था। तो आज लोगों को ये आश्चर्य हो रहा है कि ये जो गिद्ध लुप्त हो चुके थे, यहाँ तक कि सरकारी दस्तावेजों में दर्ज किया जा चुका था कि गिद्ध एक लुप्त प्रजाति है, लेकिन अचानक तेईस साल बाद अयोध्या में प्रकट होना जटायु का ये बहुत बड़ी बात है और एक किसी चमत्कार से कम नहीं है। अयोध्यावासी भी ऐसा मान रहे हैं, यानी कि जिस प्रजाति के बारे में ये दुनिया ये मान बैठी है कि ये प्रजाति अब दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करती, लेकिन भगवान श्री राम की महिमा ऐसी है कि जैसे ही मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की शुभ घड़ी आई, न जाने कहाँ से जटायु महाराज स्वयं साक्षात अयोध्या में प्रकट हो गए। इस पर रामायण में भी लिखा गया है कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहीं सुनही बहुविधि सब संता, यानी भगवान की महिमा अनंत है। उसको ये क्या सरकार, क्या दुनिया, क्या वैज्ञानिक कोई नहीं जान सकता। आज जटायु जी का अयोध्या में आना ये वैज्ञानिकों को भी चुनौती देता है, उन नास्तिकों को भी चुनौती देता है और भारत में कन्वर्टेड हो चुके उन कट्टरपंथियों को भी चुनौती देता है जो ये कह रहे हैं कि भगवान श्री राम का मंदिर हम एक ना एक दिन गिरा देंगे जब हमारी सत्ता आएगी। अरे मूर्खों, जब स्वयं तैतीस कोटि देवता, सूर्य, नाग, किन्नर, यक्ष, गंधर्व भगवान श्री राम के इस मंदिर की रक्षा का प्रण ले चुके हैं तो तुम क्या, तुम्हारी आने वाली हजार पीढ़ियां भी इस मंदिर का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। दोस्तों, इस खबर ने पूरे भारत में तहलका मचाया हुआ है, ना सिर्फ भगवान श्री राम को मानने वालों में, बल्कि जो भगवान श्री राम को गाली भी देते हैं वो भी मजबूर हो गए हैं भगवान श्री राम की महिमा मानने को। यहाँ एक चीज़ मैं आप सबसे कहना चाहूँगी दोस्तों कि ये जो लोग गाली देते हैं उनके ही किसी शायर ने लिखा है, फानुस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या ही बुझे जिसे रोशन खुदा करे। तो दोस्तों, जब प्रकृति खुद आ रही है भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा में, कुदरत के नए नए चमत्कार हो रहे हैं, ऐसे मंदिर को गिराने वालों को एक बार सोचना चाहिए कि क्या वो कभी गिरा पाएंगे। हमें तो लगता है कि बड़े से बड़े कट्टरपंथी जिस प्रकार से नष्ट हो गए, उसी प्रकार से एक दिन वो भी नष्ट हो जाएंगे। अब आते हैं दूसरी अहम खबर पर, जो कि आई है वृंदावन से, जहां श्री राम जन्मभूमि के सवाल पर श्री केशव प्रसाद मौर्य ने कुछ ऐसा कह दिया जिसने भारत में रह रहे मुस्लिम मौलानाओं को परेशान करके रख दिया है। दरअसल ये बात है वृंदावन की, जहां साध्वी रितंभरा देवी का जन्मदिन मनाया जा रहा था और साध्वी रितंभरा का ये साठवां जन्मदिन था, जिस पर तीन दिवसीय कार्यक्रम था। यहाँ पर देश के गृह मंत्री अमित शाह जी को भी आना था, लेकिन खराब मौसम के चलते वो नहीं आ पाए। इसी बीच में केशव प्रसाद मौर्य जी से एक सवाल पूछा जाता है, जिसका जवाब वो ऐसा देते हैं कि भारत में एक हलचल शुरू हो जाती है। केशव प्रसाद मौर्य उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम हैं। इस मौके पर जब डिप्टी सीएम से ये सवाल किया गया कि श्री राम जन्मभूमि के बाद अब क्या होगा, उन्होंने जवाब दिया कि राम मंदिर तो बन गया है, अब श्री कृष्ण जन्मभूमि की तैयारी की जा रही है। बाईस जनवरी को अपने गांव, अपने शहर को ayodhya और अपने घर को श्री राम मंदिर समझकर आप सभी लोग दिवाली मनाएं। यानी कि केशव प्रसाद मौर्य जी ने ये बात कह दी है कि अब राम मंदिर के बाद बारी है श्री कृष्ण जन्मभूमि की, जिसको लेकर देश भर में आंदोलन शुरू भी किया जा चुके हैं दोस्तों। और सबको इंतजार है अब बाईस जनवरी का, जब बाईस जनवरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। उसके बाद ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि श्री कृष्ण जन्मभूमि की मुक्ति की तैयारी भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने ये कहा है कि श्री कृष्ण मंदिर की तैयारी की जा रही है। इसका मतलब कुछ ना कुछ बीजेपी में इस मुद्दे को लेकर चल जरूर रहा है और उम्मीद है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में ये बात जनता के सामने रखी भी जाएगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, वो भी कमेंट में हमें अवश्य बताएं। चौदहवीं शताब्दी में जब भारत में मुगलों का शासन हुआ था तो श्री राम जन्मभूमि को नष्ट कर वहां बाबरी मस्जिद बना दी गई थी। पंद्रह सौ पच्चीस में राम जन्मभूमि मंदिर को बाबर के सेनापति मीर बांकी ने ध्वस्त कराया था। तीर्थ नगरी ayodhya को सतयुग में वैवस्वत मनु ने बसाया था। यही प्रभु श्री राम का जन्म हुआ, जिसका जिक्र वाल्मीकि की रामायण में भी है। सालों तक चले राम राज्य के बाद जब श्री राम ने जल समाधि ले ली तो ayodhya नगरी सूनी हो गई। ऐसे में अब ayodhya में बन रहे भव्य राम मंदिर को लेकर दुनिया भर के राम भक्तों में उत्साह देखा जा रहा है। तो प्रिय दर्शकों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप भी भगवान श्री राम के भक्त हैं तो जय श्री राम का जयकारा पूरे जोश से, पूरी श्रद्धा से कमेंट्स में ज़रूर लगाना और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। Thanks for watching.